जिन्दगी हसाए तो समझना की अच्छे करमों का फल मिल रहा है और जब रुलाए तो समझना की अच्छे करम करने का समय आ गया है सब कुछ खोकर भी अगर आप में कुछ करने की हिम्मत बाकी है तो समझ लीजे आप में कुछ भी नहीं खोया घायल तो यहां हर एक परिंदा है मगर जो फिर से उड़ सके वही जिन्दा है वक्त सब कुछ दिखा देता है लोगों का साथ भी लोगों की आउकाद भी कठिन रास्तों से ना घबराएं क्योंकि कठिन रास्ते अक्सर खूपसूरत मंजिलों तक ले जाते हैं विश्वास करने वाले से ज़्यादा बेवकूफ, विश्वास तोड़ने वाला होता है क्योंकि वो अपने छोटे से स्वार्थ के लिए एक ब्यारे इंसान को खो देता है अगर मरने के बाद भी जीना चाहो तो एक काम जरूर करना पढ़ने लायक कुछ लिख जाना या लिखने लायक कुछ कर जाना उस शिक्षा का कोई मतलब नहीं है जो इंसानियत नहीं सिखाती गलत को गलत और सही को सही कहने की हिम्मत रखता हूं तभी आजकल मैं रिष्टे कम रखता हूं डरसा लगता है अब रिष्टों से, लोग थोड़ा दे कर बहुत कुछ ले जाते हैं सब कुछ होते हुए भी, अगर कोई खुश नहीं है, तो जरूर कहीं कुछ जीवन में खाली पन है कुछ खाली पन ऐसे होते हैं, जो पैसों से कभी पूरे नहीं हो सकते समझदारी इसी में हैं, कि कभी भी उस व्यक्ति पर पूरा भरोसा मत कीजिए, जिससे आप एक बार भी दोखा खा चुके हों भीड हमेशा आसान रास्ते पर ही चलती है, जरूरी नहीं वो सही है, अपने रास्ते खुच चुनिये क्योंकि आपको आपसे बहतर और कोई नहीं जानता, अपने रिष्टों को उपहार दो या मत दो, पर अपने रिष्टों को समय जरूर दो, क्योंकि ताजमहल को सारी दुनिया ने देखा है, पर जिस मुमताज के लिए वो ताजमहल बना, वो उसने नहीं देखा